Hello guys, welcome back to the channel. तो आपने रिसेंटली बहुत सारे गेमिंग कंटेंट क्रिएटर या ई स्पोर्ट्स प्लेयर्स जो है उनको ये जो monitor है जो कि gigabyte ऑरस की तरफ से आता है उनको प्रमोशन करते हुए देखा होगा। ये जो monitor है इसमें वो लोग तो स्पेशल फीचर के बारे में बात करते हैं वो है KVM। तो यहाँ पे आज के इस वीडियो में हम लोग KVM फीचर के बारे में ही बात करने वाला है। बताने वाला हूँ कि ये फीचर जो है वो आपके लिए क्यों यूज़फुल है और क्या ये एज ए लाइव स्ट्रीमर या कंटेंट क्रिएटर के लिए हेल्पफुल होने वाला है। और रिसेंटली आपको जैसे पता है कि ये Gaming Monitor जो है स्पेशली 43 इंच वाला 4K वाला monitor जो है अल्ट्रा एचडी डिस्प्ले के साथ आने वाला है, वो जल्दी लॉन्च होने वाला है। कमिंग सून लिखा हुआ है, डेट्स अभी तक अमेजोन पे मेंशन नहीं किया हुआ है। मैं Best Buy Link तो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो ये monitor को बाय करने के लिए तो वो लिंक को क्लिक करके शॉप करना, ताकि फाइनेंशियली भी ये चैनल को हेल्प हो जाएगा। चलिए ज़्यादा समय नहीं गंवाते और फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। बताता हूँ आपको मैं ये जो यूनिक फीचर इसके अंदर दिया हुआ है KVM उसके बारे में, और बाकी सारे फीचर्स अगर आपको ये monitor के बारे में जानने हैं तो जो लिंक मैंने दिया हुआ है उसको आप जब क्लिक करोगे तो आपके सामने सारा डिटेल्स आ जाएगा। चलिए चलते हैं फटाफट से KVM फीचर जो है उसके बारे में जान लेते हैं। तो जैसे कि आपको मैंने बताया कि आज हम लोग KVM फीचर के बारे में बात करने वाले हैं। तो पहले फुल फॉर्म जान लेते हैं KVM का फुल फॉर्म क्या है। KVM का फुल फॉर्म उन लोगों ने बताया हुआ है कीबोर्ड, वीडियो एंड माउस। तो यहाँ पे उन लोग का ये कहना है कि यहाँ पे एक USB केबल उन लोग ने प्रोवाइड किया हुआ है, या फिर आपका कोई भी USB केबल जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं ये फीचर को एक्टिवेट कराने के लिए। आपको क्या करना है, आपको ये monitor के अंदर एक KVM का बटन दिया हुआ है और USB type C port जो है वो आपके monitor में दिया हुआ है। मान लो अगर आप स्मार्टफोन का डिस्प्ले अगर स्क्रीन के ऊपर शेयर करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, ये USB type C केबल जो है आपके स्मार्टफोन में लगाना है। अगर आपके स्मार्टफोन को टाइप सी पोर्ट नहीं है तो आपको अलग से एडाप्टर यूज़ करना पड़ेगा जो भी आपके स्मार्टफोन का पोर्ट है उसके हिसाब से। और फिर आपके स्मार्टफोन में आप एक एंड को लगा दो, दूसरा end type C port of the monitor है उसमें लगा दो, और उसके बाद में सिर्फ आपको ये KVM बटन को प्रेस करना है। कनेक्ट करने के बाद में आपका स्क्रीन ऑटोमेटिकली फ्यू सेकंड्स के साथ में मिरर होना चालू हो जाएगा। मतलब जो भी आप स्मार्टफोन के ऊपर करोगे वो सारा चीज़ आपको डेस्कटॉप के ऊपर दिखाई देगा। उन लोग का ऐसा कहना है कि कोई कोई स्मार्टफोन ब्रांड जो है वो एज अ स्मार्टफोन डेक का सपोर्ट भी दे सकते हैं। जैसे आपने सैमसंग के स्मार्टफोन्स में देखा हुआ है कि वो लोग अपने स्मार्टफोन को डेस्कटॉप से कनेक्ट करके, मतलब monitor से कनेक्ट करके एज अ CPU जो है अपने स्मार्टफोन को यूज़ कर सकते हैं। तो वैसा सपोर्ट भी आपको कोई कोई स्मार्टफोन ब्रांड्स के साथ देखने को मिल सकता है। यहाँ पे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि अगर आप गेमर हो, बैटल रॉयल जैसे BGMI स्पेशली खेलते हो, तो यहाँ पे आप उसको डायरेक्टली आपके बड़े स्क्रीन पे लगा के, ऐसे हो सकता है, मैंने करके नहीं देखा हुआ है क्योंकि मेरे पास ये monitor नहीं है, पर जिसके पास भी monitor है तो आप ज़रूर ये ट्राई करके देख लेना एक बार। जब आप आपका डिस्प्ले जो है वो मिरर कर लेते हो अपने monitor के ऊपर, उसके बाद में OBS में डेस्कटॉप कैप्चर करने के बाद में वो अगर कैप्चर हो रहा है तो आपको इसके बाद में एलगाटो वगैरह का लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप बजट में गेमिंग करना चाहते हो। आपको सिर्फ ये monitor वन टाइम परचेस करना है, आप वो ई एम आई पे भी ले सकते हो और बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं अमेज़न पे। और उसके बाद में आपके स्मार्टफोन का डिस्प्ले जो है वो आपके monitor पे आ जाएगा और फिर वो आप ओ बी एस से कैप्चर करके आपके स्ट्रीमिंग में यूज़ कर सकते हो। तो ये एक बेनिफिट इसके साथ आपको मिल सकता है। पर यहाँ पे सिर्फ आप स्मार्टफोन से इसको नहीं कनेक्ट कर सकते, आप मल्टीपल प्रोडक्ट्स जो भी टाइप सी पोर्ट को सपोर्ट करता है उसके साथ कनेक्ट करके आप सेम कीबोर्ड माउस से उसको यूज़ करते हो। जैसे मैंने आपको बताया KVM का मतलब कीबोर्ड वीडियो एंड माउस है, तो इन लोग का यही कहना है कि ये monitor अगर आपके पास है तो आप सेम कीबोर्ड एंड माउस से जो भी प्रोडक्ट को कनेक्ट करोगे, मान लो आप दूसरा मोबाइल कनेक्ट करो, टैबलेट कनेक्ट करो या दूसरा पीसी कनेक्ट करो, तो उसको भी आप सेम monitor से जो है यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ आपको ये KVM बटन को प्रेस करना है कनेक्ट करने के बाद में, मतलब टाइप सी पोर्ट आप monitor में लगाओ एक एंड, और जो भी आपको ऑब्जेक्ट कनेक्ट करना है, स्मार्टफोन, लैपटॉप, टैबलेट जो भी आपको कनेक्ट करना है उसको सिर्फ अटैच करो और KVM बटन दबा दो, आप सेम आपके कीबोर्ड माउस से उसको ऑपरेट कर सकते हो। ऑल्सो आपने जैसे डेमोन्स्ट्रेट करते हुए देखा होगा कि बहुत सारे लोग असफाल्ट 8 खेल रहे हैं या BGMI खेल रहे हैं अपने स्मार्टफोन के ऊपर और वो आपको डिस्प्ले पे मिरर होते हुए दिखाई दे रहा है। तो ये एक फीचर आपको KVM के साथ में मिलने वाला है। और भी आपको डिटेल में कुछ जानना है, आपको नहीं समझ में आया तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कर देना। होप करता हूँ आपको सारा चीज़ जो है वो क्लियर हुआ रहेगा मेरे हिसाब से, पर फिर भी क्वेश्चन रहेगा तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और अगर आप ये monitor लेना चाहते हो तो जैसे मैंने आपको बताया Best Buy Link डिस्क्रिप्शन में डेफिनेटली उसको बाय कर लेना। जिस टाइम मैं ये वीडियो को शूट कर रहा हूँ अभी तक ये monitor जो है वो लॉन्च नहीं हुआ है, कमिंग सून अमेजोन पे दिखाई दे रहा है। जैसे लॉन्च हो जाएगा सारे सोशल्स पे भी मैं अपडेट कर दूंगा, तो सब जगह मेरे को फॉलो कर देना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना, और जिसको भी monitor बाय करना है या टेक रिलेटेड कंटेंट में इंटरेस्ट है उनके साथ में ये वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, 100 लाइक्स का एम है उसको भी कंप्लीट करवा देना। और आई होप आपको KVM फीचर जो पसंद आया होगा। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ आपको अगले और एक्साइटिंग वीडियोस में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।